नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। दोस्तों, आप सबको पता है कि defense pensioner के वेलफेयर से जुड़े हुए मुद्दों को मैं अपने वीडियोस के जरिए उठाता रहता हूं, चाहे वो one rank one pension से जुड़ा हुआ मुद्दा हो, चाहे sparsh से जुड़ा हुआ मुद्दा हो, चाहे एडिशनल pension से जुड़ा हुआ मुद्दा हो, चाहे MACP हो, एमएसपी हो, कोई भी मुद्दा हो जो हम सबसे जुड़ा है, हम defense pensioner से जुड़ा हुआ है, उनको मैं अपने वीडियोस के जरिए उठाता रहता हूं। इसके अलावा भी कई ऐसे प्लेटफॉर्म है दोस्तों जिसमें हम अपने मुद्दे उठा सकते हैं, उसके बारे में भी आप सबको मैं जानकारी देता हूं, जैसे online rti, ऑनलाइन ग्रीवेंस जो कि cpgrams के तहत हम देते हैं। तो ऐसे ही मैंने online rti और cpgrams में कुछ ग्रीवेंस डाले थे दोस्तों, जिसका जवाब आया है। आपको आज मैं 14 मार्च और 15 मार्च को आए हुए दो जवाब के बारे में इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों 14 मार्च को मुझे जो जवाब आया है वो cpgrams के तरफ से आया है, जिसमें मैंने जो प्री 16 वाले defense pensioner का sparsh में डाटा करेक्शन अभी बंद है, बहुत सारी सहूलियतें बंद है, उसके बारे में ग्रीवेंस डाला था। उसके बारे में ये सवाल किया था कि ये क्यों है और कब खुलेगा, तो उसका जवाब cpgram से आया है दोस्तों, उसको मैं दिखाऊंगा। और साथ ही साथ मैंने online rti के तहत ये सवाल किया था department of ex serviceman welfare से दोस्तों कि जो pensioner 79 इयर्स खत्म करते हैं तो उनका 80 साल में कदम रखते ही एडिशनल pension शुरू करने का जो प्रपोजल है वो गवर्नमेंट ने शुरू किया है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे माननीय कोर्ट कोर्टों ने इसके ऊपर आदेश दिया है कि 79 ईयर खत्म होते ही 80 साल में जैसे कदम रखते हैं pensioner तो उनको ये एडिशनल pension की जो सहूलियत दी जाए, या तो आगे फिर 84 खत्म होते ही 30% का या 89 खत्म होते ही 40% का, आगे जैसे भी बढ़ोतरी होता है उसके बारे में मैंने online rti के तहत जो है जवाब मांगा था department of ex serviceman welfare ministry of defence से, जिसका जवाब मुझे आ गया है दोस्तों। तो उन दोनों चीजों को, cpgrams का जवाब भी और online rti का जवाब भी मैं आप सबको चलिए कंप्यूटर में ले जा करके उसको दिखाता हूं क्या मेरा ग्रीवेंस था और क्या जवाब आया है, उसको देख लेते हैं।
दोस्तों अभी हम मेरे जीमेल के पेज में हैं, ये देखिए जीमेल, जहां पर मुझे ईमेल आए हुए हैं, ये online rti की तरफ से, जैसे आप देख पा रहे हैं rti ऑनलाइन, फिर दूसरा है cpgrams की तरफ से। अब ये दोनों जो है जवाब हैं मुझे, जो एक 14 मार्च को, दूसरा 15 मार्च को आए हुए हैं। दोस्तों अब मैं इसको आपको खोल के दिखाता हूँ। जैसे 14 मार्च को जो cpgrams से आया है उसको मैंने क्लिक किया, ये देखिए ये है मेरे को जवाब जो, अ, cpgrams की तरफ से दिया गया है। इसको क्लिक करते हैं तो अभी ये देखिए ये खुल गया जो मैंने ग्रीवेंस डाला था। अब आप जैसे ऊपर देख पा रहे हैं ये ग्रीवेंस डिस्क्रिप्शन में ये मैंने जो ग्रीवेंस डाला था इसमें यही लिखा हुआ है कि 5 महीने से भी ज़्यादा समय हो गया है कि प्री 16 माइग्रेटेड pensioners का sparsh में डाटा करेक्शन वगैरह बंद है, तो ये क्यों है और कब तक खुलेगा, इसका मैंने ग्रीवेंस डाला था, जो कि इसमें pcda की तरफ से मुझे जवाब आया है, जो 14 मार्च 2023 का ये देख रहे हैं डेट ऑफ एक्शन, इन्होंने मुझे ईमेल भेजा है 14 मार्च को। ये है रिप्लाई जो पीडीएफ डॉक्यूमेंट है, इसमें जब खुलता हूँ ये देखिए दोस्तों कि ये pcda इलाहाबाद की तरफ से जो लेटर आया है मुझे, मुझे एड्रेस किया गया है। ये देखिए इसको मैं बड़ा करके आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए बिल्कुल मुझे एड्रेस किया गया है। 1 मार्च के डेट का ये लेटर है, लेकिन मुझे 14 मार्च को ईमेल किया गया है ये cpgrams की तरफ से। अब देखिए दोस्तों इसमें जो है जवाब जो आया है बिल्कुल गोल मोल सा आया है कि आ, मुझसे कुछ डिटेल्स मांगे गए हैं जो कि एक प्री सिक्सटीन के पेंशनर्स के हिसाब से हैं, जो कि मेरे पास अवेलेबल नहीं होंगे, क्योंकि वो पूछ रहे हैं कि आपका पर्टिकुलर क्या है, क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको करेक्शन करने हैं। इस तरीके से मुझे ये जवाब मिला है जो कि मैं नहीं दे पाऊँगा, क्योंकि मैं पोस्ट 2016 का रिटायर हूँ, मैं 2022 का रिटायर हूँ। तो जो भी अफेक्टेड है उनको ऐसे ग्रीवेंस डालने चाहिए दोस्तों। ये जवाब तो आया है, जवाब आता है और आया है cpgrams का, तो ये बड़ी बात है कि जवाब मुझे मिला है। तो आप सब भी जब ग्रीवेंस डालेंगे आपका पर्टिकुलर प्रॉब्लम लेके तो जवाब मिलेगा दोस्तों। तो इस तरीके से ये रहा cpgrams का जवाब। अब मैं आपको online rti का दिखाता हूँ। ये देखिए rti ऑनलाइन, इसको जैसे क्लिक किया, अब ये rti का जो है नंबर देखिए लास्ट में double zero one seventy one, ये rti का नंबर है जिसमें मुझे जवाब मिला है। अब आपको मैं पीडीएफ में ले जा करके दिखाता हूँ कि जवाब क्या मिला है और मैंने क्या ग्रीवेंस डाला था। पहले ये देखिए, ये मेरा ग्रीवेंस है। अब जो ग्रीवेंस डाला था online rti में, ये देखिए वही है rti का नंबर zero zero one seven one. आगे जो मैंने जो ग्रीवेंस डाला था उसको आप सबको पहले एक बार बता देता हूँ कि क्या ग्रीवेंस मैंने डाला था। दोस्तों मैंने ये ग्रीवेंस डाला था कि जब 79 ईयर खत्म होते ही जो है एडिशनल pension शुरू होना है, ऐसे मान्य कोर्टों का आदेश है, बहुत सारे कोर्टों का आदेश है, उसी हिसाब से आगे फिर 30% मिलना चाहिए 84 खत्म होते ही, और 40% मिलना चाहिए 89 खत्म होते ही, और 50% मिलना चाहिए 94 खत्म होते ही, और 99 खत्म होते ही 100% जो है pension में बढ़ोतरी होनी चाहिए। ये था मेरा सवाल कि ऐसा कोई प्रपोजल इन कोर्ट के आदेश के बेस पे सरकारी तौर पे चल रहा है कि नहीं, सरकार अपने आप ही कोर्ट को, कोर्ट के आदेश के बगैर ही इसको लागू कराने के लिए कोई कार्रवाई कर रही कि नहीं है, आपके डिपार्टमेंट की तरफ से ऐसी कोई कार्रवाई की जा रही है कि नहीं। ये मैंने department of ex ex service and welfare को ये सवाल किया था online rti के जरिए। अब जो इसमें जवाब आया है दोस्तों, अब दिखाता हूँ मैं आपको जवाब। ये रहा, ये आप देख पा रहे हैं ऊपर रजिस्ट्रेशन नंबर वही सेम है, रजिस्ट्रेशन नंबर online rti का zero zero one seven one. अब आगे ये देखिए मुझे जवाब दिया गया है, ये 15 फरवरी का मेरा ग्रीवेंस online rti था और 15 मार्च को जवाब दिया गया है department of ex service and welfare की तरफ से। जो रिप्लाई देखिए बिल्कुल दो टूक जवाब है, sir no such proposal is under process, यानी कि ऐसी कोई भी प्रपोजल अभी अंडर प्रोसेस नहीं है, कार्रवाई इसके ऊपर नहीं हो रहा है। तो ये जवाब दिया है B L Meena pension policy, जो कि department of ex serviceman welfare के अफसर हैं। इसको मैंने फिर जानने के लिए फिर department of ex service and welfare के वेबसाइट में भी गया। ये देखिए इसमें जब मैं गया तो बी में बी एल मीना जी के बारे में मैं चेक करना चाहता था। देखिए ये department of ex service and welfare का ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पर मैंने बी एल मीना जी के बारे में देखा तो ये बिल्कुल सही है। आ, श्री बी एल मीना जी हैं जो कि आप देख पा रहे हैं ये हुज हू में department of ex service and welfare, जिसमें कि डेजिग्नेशन उनका under secretary pension and policy में है। देखिए।
दोस्तों आप सबने देखा है कि online rti का और cpgrams का ग्रीवेंस का जवाब मुझे मिला है। हालाँकि जवाब मुझे संतोष मिले ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी अभी जो online rti का मुझे जवाब मिला है कि जो एडिशनल pension 79 ईयर खत्म होते ही लागू करने की प्रक्रिया जो है शुरू नहीं है, ऐसा कोई भी प्रोसेस अभी नहीं किया जा रहा है। उसके ऊपर अब मैं ग्रीवेंस डालूँगा कि, कि ऐसा क्यों नहीं किया जा रहा है। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं एक डिजिटल धरना है, डिजिटल लड़ाई है, जिसमें आप सबको भी शामिल होना जरूरी है। अब जैसे मुझे ये बोला गया है, जो cpgrams का ग्रीवेंस था, मैंने मुझसे कुछ डाटा मांगा गया है, पर्सनल डाटा मांगा गया है, क्योंकि मैं प्री सिक्सटीन का रिटायरी नहीं हूँ, मैं 2022 का रिटायरी हूँ, तो मैं अपने डाटा वहाँ नहीं दे सकता। तो जिनको ये इफेक्ट है, जो दो प्री सिक्सटीन के हैं, जो अपना डाटा करेक्शन नहीं कर पा रहे हैं sparsh में, उनको ये ग्रीवेंस डालने चाहिए। सभी पेंशनर्स को जागरूक होने की जरूरत है। आपको जो समस्याएं पर्सनली जो आपको आ रही है उसके ऊपर अगर आप अपना डिटेल्स के साथ डालेंगे ग्रीवेंस, तो उसका जवाब, पर्टिकुलर जवाब आपको जो है डिपार्टमेंट की तरफ से देना जरूरी बन जाता है, उनको देना पड़ेगा। तो दोस्तों, एक तो था कि मुझे आप सबको फिर से इस बारे में जानकारी देनी थी कि cpgrams में आप ग्रीवेंस डालिए, online rti डालिए, उनका असर होता है, उनका जवाब आपको आता है और कहीं ना कहीं वो बहुत बड़े हथियार होते हैं आगे अगर आपका केस प्रोसेस करना हो तो। और साथ ही साथ मुझे ये दोनों जो मुझे जवाब मिले हैं उसके बारे में भी आप सबको जानकारी देनी थी। तो इन्हीं जानकारियों को लेकर इस वीडियो में आया था। आगे और कोई जानकारी था कि आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।